जिला मंडी में यूक का पर्देश अजिक्ष विक्रम आदिती सिंग ने अपने मंडी दौरे के दौरान विश्राम ग्रे सुंदरनगर में पत्रकारवार्टा को सुंबोधित करते हुए काहा कि हमांचिल विधानसवा का अगामी चुनाव अगर मुक्यामंत्री विवजिस सि भाइध करेक्ष में परदेश का भरपूर विकास हुए है वहीं उन्हें भासपा के रास्टी प्रवक्ता डॉक्तर सवीथ पात्र के वियान का जवाब देते हुए कि उन्होंने जो बे बुनियाद आरूग परदेश का यूका कॉंगरिस पूरी तरह से खंडन करती है और विरोध करती है। उन्होंने कहा कि मुख्यामन्धि वी भदी सिंग के नेतरती में पिछले पांच साल में हीमाचल पक्रदेश में अधिहासिक विकास हुआ है। वहीं उन्होंने कहा कि भास्पा की रास्टी प्रवक्ता सवित पात्रा को हिमाजल की चिंता छोड़ अपनी पार्टी की चिंता करने चाही कि किस तरह से हिमाजल में चुनाब जीता जाए। उन्होंने कहा कि उन्हें इस बात को समझना चाहिए कि परदेश की 65,000,000 जनता कॉंग्रेस सरकार पर भ्रोसा करती है तबी कॉंग्रेस के हक में जनता ने बोर्ट कर कॉंग्रेस पार्टी को चुना है वहीं उन्होंने कहा कि आगामी विधानसवा चिनावों में सिरकार और संगठिन के तालमेर से पर्देश की कॉंग्रिस सिरकार सता हासिल करेगी उसका युवा कॉंग्रिस पूरी तरह से विरोध करती है, खंडन करती है आज मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि हिमाचित पर्देश में एक मजबूत सरकार कॉंग्रिस पार्टी की मनन्या मुख्यमंत्री वीद बेदर सिर्टी के नेतित्वा में कारिड़त है और उस सरकार दोरा पिछले साड़े चार साल पौने पांच साल के काले काल में एतिहासिक विकास के काले हिमाचित पर्देश में करवाए गए है चाहे वो कॉलेजिस कोलने की बात हो, चाहे वो सब्डिविजन्स है, चाहे आईपेज की स्कीम्स है, चाहे हेल्थ सर्विसेज है हर क्षेत्र में एतिहासिक विकास प्रदेश के हर कोने में करवाया गया है उनको प्रदेश हिमाचिल प्रदेश की चंता करने के आवशकता नहीं है प्रदेश की चंता ने हिमाचिल प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी को चुना कॉंग्रेस पार्टी की सरकार को बनाया और कॉंग्रेस पार्टी की सरकार ने पिछले पांच साल में विकास की कोई कमी हिमाचल प्रदेश के अंदर नहीं छोड़ी है और मुझे पूरा विश्वास है कि अगले जो विधान सभा के चुनाब होंगे उसको मद्दे नज़र रखते हुए जो भी विजन डॉक्यूमिंट जो कॉंग्रिस पार्टी का मैनिफेस्टो अगले पांच साल के लिए बनाया जाएगा उन सब चीजों को मद्दे नज़र रखते हुए फिर से हिमाचल प्रदेश की 65 लाग जन्ता कॉंग्रिस पार्टी के सबी जो हमारे उमीदवार 65 विधान सभाक्षेत्रों में उतरेंगे उनको जीत की और आगे बढ़ाने में अपना योगदान देंगी और हिमाचल प्रदेश में जैसा मैंने कहा कि कॉंग्रिस पार्टी एक मद्बूत संगठन और सरकार के माधियम से हम लोगों के बीच जाकर उपलवदियों को लोगों के बीच रखेंगे और कॉंगरेस पार्टी को फिर से हिमाचल प्रदेश में सता सीन करने का हर संबख प्रियास करेंगे